जैसे जैसे चुनाव करीब आ रहे हैं, उदगीर में सियासी गर्मियां तेज़ होती जा रही हैं। हाल ही में कुछ दिन पहले उदगीर MIM के 5 नगरसेवक राष्ट्रवादी कांग्रेस में प्रवेश किए। इसी को लेकर आज MIM के मराठवाड़ा अध्यक्ष फेरोज लाला यहां पर आकर सभा की और हम उनसे जानते हैं कि ये आपके जो 5 नगर सेवक यहां से गए हैं राष्ट्रवादी में, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो, एक मन है महाराष्ट्र में कि गेले ते कावड़े राहिले ते मावड़े, और अवाम की पार्टी है, जनता की पार्टी है, गरीबों की पार्टी है, मजलूमों की पार्टी है, दलित मुस्लिम ओबीसी पिछड़े तबक़ात की पार्टी है, किसी नेता की पार्टी नहीं है, किसी कायदीन की नहीं। अब यहाँ के कुछ लोग जो है सो ख़ुद को नेता समझ रहे थे और उनकी गलत फहमी दूर हो गई है, क्योंकि आपने देखा है मांझी के अंदर हमारे पास मुकरम जागी-, जागीरदार जैसी एक शख्सियत मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में काम कर रही है, और भी यहाँ पर हमारे कॉरपोरेटर्स है, और भी इसके चलते हुए हमारे पास और निवृत्ति सांगवी जैसे कॉरपोरेटर है, साबिर पटेल उनके वालदा वो भी कॉरपोरेटर, हमारे पास जो है वो मावड़े है और कोई मसला नहीं। इससे कहीं ज़्यादा लोग इन देखिए, जो व्यापारी होता उसका कोई वो नहीं रहता।
इन, इनके जाने की वजह
यहाँ खिदमत जमात अगर आपको जिम्मेदारी दे रही है तो ये अवाम की खिदमत के लिए, तो इनके जाने का मकसद तो आपको हमसे ज़्यादा बेहतर मालूम है।
नहीं, जिस तरीके से आप व्यापारी बता रहे हैं तो व्यापारी को टिकट आपने ही दिया, आपने ही जिता कर लाया, उनको जिम्मेदारी भी दी, तो तब भी ये चीज़ को ख्याल रखना चाहिए था ना।
देखिए, मैं आपको यही बता रहा हूँ, गुलिस्तान दिनों की जो बात है उसमें वो बात नहीं रही उन लोगों की कि हम आपको ये बता रहे हैं कि जमात ने क्या नहीं दिया। जमात ने कॉरपोरेशन का टिकट दिया, जिताया, जमात ने ज़िले की सदारत दी, ज-, जमात ने असेंबली का भी टिकट दिया। ये तो सवाल उनसे होना चाहिए। अवाम आज यहाँ पर, अ, मीर मूसा नगर के अंदर कितनी समस्या है, ये कॉर्प, ये लोगों की कितनी समस्या है, तो आज वो बिजनेसमैन बनने, बन गए, यानी कि जमात से वफादारी नहीं है और अवाम की खिदमतगार भी नहीं है। ये तो आप यहाँ की अवाम तय करेंगी ना।
हमने उनसे बात की, उन्होंने बताया कि जिस तरीके से हमने यहाँ पे चुनाव लड़े और हमें जब सत्ता में आना है, अगर शहर का विकास करना है तो MIM में रहकर हम नहीं कर पा रहे, इसलिए हमने सत्ताधारी पार्टी में शामिल है। उनका कहना ये है।
मैं आपको यही बता रहा हूँ कि और भी ऐसे बड़े चेहरे हैं, अन खरीब देखेंगे इंशाअल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम लहराएगा और यहाँ की नगर, नगर अध्यक्ष MIM का भी रहेगा।
तो अभी क्या भूमिका रहेगी MIM में शहर के मा-, माहौल को देखकर?
नहीं, MIM की तो पूरी, MIM तो पूरी ताकत से इलेक्शन लड़ेंगी, क्यों नहीं लड़ेंगी? सियासी जमात है हमारी, पूरी ताकत से लड़ेंगी और अवाम हमारे साथ है। आज जिस तरह से अवाम की मोहब्बत है, हमारे कायद नकीब मिल्लत अलहज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को दुआएं हैं, उनके पीछे ही अवाम है उदगीर की, तो हमको उम्मीद है कि आने वाले दिनों के अंदर देखेंगे अनकरीब इंशाअल्लाह अज़ीज़, अ, उदगीर की नगर पालिका में मजलिस, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम।
आने वाले चुनाव में नगर MIM किसी से गठबंधन करेगी?
MIM हम किसी से नहीं, हम पॉलिटिकल पार्टी आज बोलना मुश्किल है, मगर यहाँ के जो लोगों की जो जो जज्बा, जो जोश और जो लोग देख रहे हैं उनको ये बात की यकीन दहानी होगी कि MIM ही काम कर सकती है, नुमाइंदगी कर सकती है। और मुझे उम्मीद है कि अब उदगीर की जनता ये सब जान गई है कि ईमानदाराना कौन है और बेईमाना कौन है। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपना परचम लहराएगी।
नहीं, गठबंधन करेगी या नहीं?
क्यों करेंगे? अभी तो, अभी कैसा बोलेंगे, अभी तो इलेक्शन लगने दो, अभी वार्ड रचना होने दो, अभी यहाँ पर क्या दो का पैनल होने वाला है ना, दो का पैनल देखेंगे। अभी है जिम्मेदार है पार्टी के आला कायदीन है, यहाँ पे जिम्मेदार है, ये लोग तय करेंगे।
तो सुनने में ये भी आ रहा है कि कांग्रेस वगैरह के साथ भी युति हो सकती है।
क्यों करेंगे भाई?
नहीं, सुनने में आ रहा है यहाँ पे माहौल के हिसाब से।
अरे देखिए, अवाम, अवाम, मुझे एक बात बताइए, सवाल आप ये नहीं पूछते उन लोगों से कि अवाम ने आपको किसके ख़िलाफ़ चुन कर दी, अवाम ने किसके ख़िलाफ़ इनके इलेक्शन थे, किनके ख़िलाफ़ लड़े थे? अवाम ने वो प्रस्थापित, वो घराने शाही को गिरा के इनको मौका दिया था।
आने वाले दिनों में कितने उम्मीदवार खड़ा करेंगे यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर 40 की काउंसिल है,
अरे यहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तमाम टीम काम कर रही है। यहाँ की मुकामी सतह के ऊपर तमाम ज़िम्मेदारों ने इस बात को तय करना चाहिए। उन्होंने जितने सीट अगर उनके हमारे पास रहेंगे हम लड़ेंगे, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं, लड़ना है लड़ना है, तय है।
जो पार्टी छोड़कर गए हैं उन्हें क्या बोलना चाहेंगे?
गए वहाँ गेल्या त्या घरी त्याने गुणाने राहावा, जहाँ जा रहे वहाँ सुकून से रहना, ये दूसरा कुछ बोलना है।
शुक्रिया।